आप सभी का स्वागत है एस्ट्रोवैदिक कार्यक्रम में और मैं हूं आपके साथ उपेंद्र कौर। दर्शकों, जीवन में परेशानियों का आना एक सामान्य बात है, क्योंकि जीवन में यदि सुख है तो दुख भी कहीं ना कहीं है, लेकिन उन दुखों से डरकर बैठ जाना ये अच्छी बात नहीं। उन दुखों का निवारण भी हो सकता है यदि हम प्रयास करें, यदि अगर हम सही समाधान करें उन समस्याओं का, तो ऐसे में हमारे जीवन में खुशियों का आगमन हो सकता है। बस उसके लिए हमें प्रयास करने की आवश्यकता है। और आज इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको ऐसी ही तमाम जानकारियों से अवगत कराएंगे जिससे आपके जीवन में होगा खुशियों का आगमन। तो आइए बिना देरी किए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और मिलकर स्वागत करते हैं अपने खास मेहमान का। नमस्कार सचिन जी।
नमस्कार उपेंद्र जी।
जी सचिन जी, आज जैसे कि आज हमारे साथ स्टूडियो में आप शामिल हैं, तो यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न मैं आपसे यही करना चाहूँगी कि वैदिक एस्ट्रोलॉजी क्या है?
Thank you Upendra ji. सबसे पहले मैं santvani channel के सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। जैसा कि आपने पूछा कि वैदिक एस्ट्रोलॉजी क्या है, वैदिक एस्ट्रोलॉजी अगर हम इसको परिभाषित करें तो ये एक ग्रहों की, नक्षत्रों की और राशियों की और तमाम एस्ट्रोनॉमिकल कैलकुलेशंस की एक शास्त्र है, जिससे कि हम जातक के जीवन के अंदर चल रहे परेशानियों का, उसके वर्तमान, भूत और भविष्य, इन सभी का अध्ययन करते हैं। और भारतीय संस्कृति तो वेदों पर ही आधारित है और ज्योतिष का जन्म भी वेदों से ही हुआ, और इसीलिए वैदिक एस्ट्रोलॉजी अपने आप में एक संपूर्ण विज्ञान है जो कि हमारे पुरातन ऋषियों मुनियों ने बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया, जिससे कि हम आज भी बहुत अच्छी तरह अपने वर्तमान का, अपने भूत और भविष्य का अंदाज़ा लगा सकते हैं।
जी बिल्कुल, ये तो आपने बहुत अच्छे से समझाया हमें कि हम अपने वर्तमान का, भूत भविष्य सभी का अंदाज़ा लगा सकते हैं वैदिक एस्ट्रोलॉजी के माध्यम से।
जी बिल्कुल।
लेकिन अक्सर हम सुनते हैं कि ग्रहों की स्थितियां जो है हमारी कुंडली में परिणाम हमें देती है, चाहे वो सुख परिणाम हो या फिर दुखद परिणाम हो। तो जानना यही चाहूँगी कि ग्रहों की स्थिति जातक के जीवन में कैसे प्रभाव अपना डालती है।
जी बिल्कुल। देखिए उपेंद्र जी, अगर मैं ये कहूँ कि कुंडलियाँ काम कैसे करती हैं, तो सबसे पहले तो हमें ये जानना होगा कि कुंडली है क्या वास्तव में। कोई भी एक वर्ग कुंडली या कोई भी एक जातक की जन्म कुंडली, आपको जातक जिस समय जन्म लिया उस समय की ग्रहों की स्थिति और नक्षत्रों की स्थिति और राशियों की स्थिति बताती है। अगर मैं बात करूं कि लगन चार्ट क्या है, लगन कुंडली क्या है, तो जो भी बालक के जन्म के समय या बालिका के जन्म के समय जो ईस्टर्न होराइजन के ऊपर जो भी राशि जो उदय हो रही थी वो जातक का लगन बन जाता है और उसी के आधारित लगन कुंडली तैयार होती है। लेकिन जो मनोस्थिति है किसी भी जातक की, वह मन की स्थिति जानने के लिए हम चंद्र कुंडली का सहारा लेते हैं। और चंद्र कुंडली जैसा कि नाम से ही जाहिर है कि चंद्रमा के ऊपर बेस्ड है और चंद्रमा की पोजीशनिंग के ऊपर बेस्ड है। इसी तरह जितने भी ग्रह हैं, जैसे अगर मैं बात करूं सात तो हमारे मेन ग्रह हैं और दो छाया ग्रह जिन्हें हम बोलते हैं राहु और केतु। इन सभी ग्रहों की जो कुंडली के अंदर पोजीशन है उसी के बेसिस पे ताउम्र जो है जातक को फल मिलते हैं। अगर मैं कहूं कि सूर्य की क्या इसके अंदर इंपॉर्टेंस है, सूर्य आपकी वाइटैलिटी को दिखाता है, सूर्य आपके कॉन्फिडेंस को दिखाता है, सूर्य आपके ग्रोथ को, लीडरशिप स्किल्स को दिखाता है। चंद्रमा जो है वो इमोशंस को दिखाता है, रिलेशनशिप्स को दिखाता है, नर्चरिंग कैपेबिलिटीज़ को दिखाता है। मंगल जो है ये एनर्जी प्रदान करता है, कोई भी किसी भी तरह की मोटिवेशन या किसी भी तरह की कैपेसिटी एक्शन लेने की वो जातक की दिखाता है। मरकरी जो है ये जिसे हम कहते हैं ये बनिया ग्रह है और ये एनालिटिकल स्किल्स को दिखाता है, ये कम्युनिकेशन स्किल्स को दिखाता है, इंटेलिजेंस को दिखाता है।
हम्म, हम्म।
जुपिटर जो है ये लक को दिखाता है, ये वेल्थ को दिखाता है, ये आपकी होराइजन्स को ब्रॉडन करने की कैपेबिलिटीज़ को दिखाता है। वीनस बहुत ही इंपॉर्टेंट है रिलेशनशिप्स के लिए, ये creativity, love life, romance, enjoyment, life के प्लेजर्स के लिए। सैटर्न, जो लोग आम ज़िंदगी में भी जो सैटर्न का नाम सुनते ही घबराते हैं, क्योंकि ये ज़िंदगी के अंदर रिस्ट्रिक्शंस लेके आता है, ये ज़िंदगी के अंदर दुख लेके आता है और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का आपको अनुभव करवाता है। राहु और केतु कहने को तो छाया ग्रह है, लेकिन हमारे गुरुदेव बोलते हैं कि राहु ही कलयुग में दुनिया को चला रहा है।
हम्म।
राहु आपको मटेरियलिस्टिक जो गेन्स देता है, रातों रात राहु जो है वो आपकी ज़िंदगी को बदलने का मादा रखता है। केतु जो है वो डिटैचमेंट देता है, केतु आपको मोक्ष की तरफ लेके जाता है। तो ये आपस में बिल्कुल ऑपोजिट है।
जी। जी देखिए दर्शकों, कितने अच्छे से यहाँ पर आपको सचिन जी ने बताया है कि किस तरह से ग्रहों की स्थितियाँ आपकी कुंडली में, आपके जीवन में प्रभाव देती है। यह मैंने आपको शुरू में ही कार्यक्रम में कहा था कि इस कार्यक्रम के माध्यम से आज आपको वो जानकारी दी जाएगी जिससे शायद ही पहले आप अवगत हो। इस कार्यक्रम को आप ध्यानपूर्वक ज़रूर देखिएगा क्योंकि बेहतरीन जानकारी आज इस कार्यक्रम के माध्यम से आपको दी जा रही है। चलिए इसी के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं। सर, यहाँ पर आपने जब अपने आंसर अभी आप थोड़ी देर पहले दे रहे थे तो उसमें आपने वर्ग कुंडली का भी कुछ मेंशन किया था।
जी।
जानना चाहूँगी क्या कुंडलियों के भी प्रकार होते हैं, और अगर प्रकार होते हैं तो उसमें वर्ग कुंडली क्या है?
जी बिल्कुल उपेंद्र जी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है एस्ट्रोलॉजी में।
जी।
डिविजनल चार्ट्स की यूज़ कहाँ पे की जाती है? देखिए, एक जन्म कुंडली तो बन गई जो जातक के जन्म के समय की जो स्थिति को दिखा रही है, लेकिन अगर हमें डीप एनालिसिस करना है किसी जातक की ज़िंदगी के बारे में, सपोज हमें देखना है कि क्या उसका वैवाहिक जीवन जो है वो विवाह के साथ वो सुख रहेगा या उसको विवाह होगा या नहीं होगा, विवाह डिले से होगा, उसका काम क्या होगा, क्या काम करेगा, क्या वो जॉब करेगा, क्या वो बिजनेस करेगा, संतान होगी या नहीं होगी। तो जब हम किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर डीप एनालिसिस अगर हमें किसी कुंडली का करना है तो वहाँ पे हमारे ऋषियों मुनियों ने वर्ग कुंडलियों का सिद्धांत दिया, जहाँ पे मेन 16 वर्ग कुंडलियां हैं जन्म कुंडली को मिला के, जिससे कि हम जातक की, अगर मैं बात करूं उसकी वेल्थ क्या रहेगी, जातक की उसकी भाई बहन कितने होंगे, जातक का जो संपत्ति कैसे रहेगी, उसको सुख के साधन कितने होंगे, तो तरह तरह की जो ये 16 सब्जेक्ट्स जो हैं ऋषियों मुनियों ने 16 वर्ग कुंडलियों से किए हैं। इसमें जो सबसे पॉपुलर है उसे हम बोलते हैं डी नाइन नवमांश कुंडली, जो कि अपने आप में ही एक संपूर्ण कुंडली है और जातक के विवाह के बारे में, जातक के ग्रहों की पावर के बारे में और जातक के जो किस्मत के बारे में, क्या वो किस्मत का धनी है, कितनी डेस्टिनी या लक का उसे सपोर्ट है।
जी।
तो एक तरह से जातक के ग्रहों की जो पावर है वो असल में डी नाइन से पता चलती है।
जी बिल्कुल, यहाँ पर हमारे पास एक क्वेरी भी आई है, मैं पहले वो लेना चाहूँगी, बाकी जो मेरे दिमाग में जितने भी प्रश्न आ रहे हैं वो कुछ देर में आपसे करूँगी, पर पहले एक क्वेरी ले लेते हैं।
जी बिल्कुल।
हमारे पास रोहिणी जी की क्वेरी आई है, जिनका सवाल ये है कि उनकी शादी नहीं हो रही है, उनकी उम्र तकरीबन 31 साल की हो गई है, तो उनकी डेट ऑफ बर्थ जो है 18 नवंबर 1993 है और इनका जन्म समय जो है वो एक बजकर तेईस मिनट है दोपहर के, और इनका जन्म स्थान जो है वो है दिल्ली।
जी। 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 ओके, तो देखिए, जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ इनका चार्ट जो है, इनके नवमांश चार्ट के अंदर बिल्कुल दिखाई दे रहा है कि इनके विवाह में देरी होगी, क्योंकि जो नवमांश का लग्न है, जो पहला घर है लगन का नवमांश का, उसे शनिदेव देख रहे हैं। तो शनिदेव क्या है? शनिदेव हमेशा विवाह में देरी का कारक बनते हैं। इनको मैं सजेस्ट करूंगा कि ये निश्चिंत रहें, इनकी शादी अवश्य होगी, क्योंकि जो डी नाइन के लग्नेश हैं वो अच्छी पोजीशन में है, वो चौथे घर में बैठे हुए हैं और इनको विवाह के अंदर ज़रूर सफलता मिलेगी और विवाह होगा इनका। आने वाले जो दो या तीन साल के अंदर, अगर मैं कहूँ मई 2025 से पहले पहले इनको विवाह ज़रूर करवाना पड़ेगा, चाहे इनकी इच्छा हो या ना हो।
चलिए बिल्कुल रोहिणी जी, यहाँ पर आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया है कि आपकी शादी जो है ज़रूर होगी, हालांकि उसमें डिले हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपकी कुंडली में जो है विवाह का योग नहीं है, योग अवश्य ही है, लेकिन थोड़ा सा सब्र आपको रखना होगा। इसी तरह दर्शकों, यदि आपके मन में भी कोई प्रश्न आ रहा है तो ऐसे में आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ सकते हैं। डिटेल्स आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार मेंशन की जा रही है। देखिए दर्शकों जी, यहाँ पर आप कुछ कहना चाहते हैं?
जी, मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि नवमांश कुंडली जो है ये कई और सब्जेक्ट्स में भी विवाह के बारे में बहुत मददगार साबित होती है।
जी।
जैसे जातक की इच्छा है या नहीं है शादी की, वो भी बड़े आसानी से हम डी नाइन या नवमांश कुंडली से देख सकते हैं। जातक की जो मैरिज है उसकी क्वालिटी क्या है और क्या जातक मैरिज निभा पाएगा या नहीं निभा पाएगा, ये भी नवमांश कुंडली हमें बताती है। इसके साथ साथ जो सबसे जो ज़रूरी है कि जातक की मैरिज में हैप्पीनेस है या नहीं, और जातक अपनी मैरिज में हैप्पीनेस कहाँ से प्राप्त कर सकता है या करने की कोशिश कर सकता है, तो ये भी जो सब्जेक्ट है ये सब नवमांश कुंडली हमें बताती है।
चलिए, ये तो आपने बहुत ही अच्छी हमें जानकारी यहाँ पर प्रदान की है। लेकिन मेरा एक प्रश्न ये भी है, जैसे आ, हमारे पास रोहिणी जी की क्वेरी आई थी, वो भी एक युवती हैं। ऐसे में जो हमारे यंगस्टर्स हैं जो अभी अपना बिजनेस या जॉब की सर्च कर रहे हैं, उनके दिमाग में हमेशा एक ये प्रश्न रहता है कि उन्हें जॉब करनी चाहिए, बिजनेस करना चाहिए या क्या करना चाहिए जिससे उनका जीवन जो है बहुत ही सफल बने। तो क्या कुंडली के माध्यम से हम ये भी पता लगा सकते हैं कि हमें जॉब करनी चाहिए या बिजनेस करनी चाहिए, ज़्यादा किसमें सफलता मिलेगी?
जी, ये बहुत ही रेलेवेंट क्वेश्चन है आज की जो जीवन है हमारा, क्योंकि हमारे ऋषि मुनियों ने इतने टूल्स इसके अंदर हमें एस्ट्रोलॉजी में दिए हैं जिससे ये भी प्रिडिक्ट किया जा सकता है कि जातक को कौन सा कर्म करना चाहिए अपनी निर्वाह करने के लिए और क्या उसे बिजनेस करना चाहिए, क्या क्या उसे जॉब करनी चाहिए। ये भी हमारी जो दशमांश कुंडली है ये बहुत अच्छी तरीके से हमें बताती है। और अगर किसी का व्यापार या जॉब के अंदर परेशानी चल रही है तो वो भी इसका समाधान जो है एस्ट्रोलॉजी के माध्यम से बहुत आसानी से कर सकता है। एक काबिल एस्ट्रोलॉजर को आपको मिलना चाहिए अगर आपको बिजनेस या जॉब में कोई परेशानी है, वो आपको कई तरह से सहायता कर सकता है। आपको एक सूटेबल करियर सिलेक्ट करने में सहायता कर सकता है, किस समय आपको वो बिजनेस या जॉब ज्वाइन करनी है उसमें हेल्प कर सकता है। आपको किस टाइम को अवॉइड करना चाहिए जहाँ पे आपको अपना काम जो है थोड़ी देर के लिए रोकना चाहिए, अदरवाइज लॉसेज हो सकते हैं, वो बता सकता है एस्ट्रोलॉजर। आपको होमलैंड में करना है, फॉरेन लैंड में करना है, ये बता सकता है एस्ट्रोलॉजर। आपको पार्टनरशिप में करना है या आपको सोल प्रोप्राइटर बनना है, क्योंकि कई बार हम देखते हैं कि हमारे पास जातक की कुंडली आती है जहाँ पे उसका पार्टनर से झगड़ा चल रहा है।
जी।
अगर ये पहले ही देख लिया जाए कि क्या उसके लिए पार्टनरशिप सूटेबल है या नहीं है, तो ये इन सब मुश्किलों से बचा जा सकता है।
हम्म। हम्म।
तो मेरी तो सलाह ये रहेगी कि जिनको भी बिजनेस या जॉब में दिक्कत है उन्हें एक काबिल एस्ट्रोलॉजर से मिलना चाहिए जल्दी से जल्दी।
जी बिल्कुल। तो बिल्कुल देखिए दर्शकों, आपकी कुंडली जो है ना आपके जीवन का पूरा ब्यौरा है। बस आवश्यकता है उस कुंडली को ठीक से देखने वाले की, यानी कि जब आपके जीवन में एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर की आपको प्राप्ति हो जाएगी ना, तो वो आपकी कुंडली को देखते सार आपको बता देंगे कि आपको जीवन में क्या करना चाहिए या जो समस्याएं आपके जीवन में चल रही है वो कब तक चलेंगी और किस तरह से आप उन समस्याओं से बच सकते हैं, उन समस्याओं का निदान प्राप्त कर सकते हैं। तो अपने जीवन में एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर की खोज आप अवश्य करें जिससे आपके जीवन थोड़ा सरल हो जाए। चलिए इसी के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर सर मेरा अगला प्रश्न आपसे ये है, अक्सर मैंने ना ये सुना है कि अभी तो आपकी शनि की दशा चल रही है या फिर अभी आपका जो दशा जो है वो ठीक नहीं है। अगर हम ग्रहों की बात करें तो ग्रहों की दशा क्या हमें संकेत देती है या ग्रहों की दशा का वर्णन क्या है?
जी बिल्कुल। देखिए उपेंद्र जी, आज के युग में हर एक जातक का जो ध्यान है वो ये है कि फ़लाँ चीज़ कब होगी, फ़लाँ चीज़ कब होगी, मतलब उसे टाइमिंग के ऊपर बहुत है ताकि वो अपना टाइम जो है उसी हिसाब से प्लान कर सके। तो जिस तरह से आपने बताया कि शनि की महादशा, तो महादशा आप, आप अपने आप में क्या है या दशा सिस्टम अपने आप में क्या है? देखिए, जो प्लैनेट्स हैं वो प्लैनेट्स जब सबसे ज़्यादा पावरफुल होते हैं उस टाइम को हम किसी जातक की जीवन में बोल सकते हैं कि ये उस ग्रह की महादशा का टाइम है। इसमें ग्रहों की जो जो चाल है, जैसे शनि देव जो है वो ढाई साल में एक राशि को कवर करते हैं, तो ये जो ग्रहों की चाल है वो डिसाइड करती है कि वो महादशा कितनी लंबी होगी। तो जो शनि की महादशा रहती है वो 19 साल की रहती है। तो हम अगर इसी तरह से देखें, ये जो पीरियड पूरा रहेगा शनिदेव की महादशा का, उस महादशा के अंदर अलग-अलग ग्रहों की अंतर्दशा आएगी जो कि कुंडली में उस ग्रहों की पोजीशन के हिसाब से फल देगी। तो इसी से बे-, बेसिस के ऊपर जातक के जीवन में उतार चढ़ाव आते रहेंगे और जातक अपने जीवन में उन ग्रहों का प्रभाव महसूस करता रहेगा।
यहाँ पर आपने शनि की बात की, अक्सर हम ये देखते हैं कि शनि की दशा से हम डरते हैं, तो क्या शनि देव से डरने की आवश्यकता है?
जी बिल्कुल नहीं। शनिदेव बहुत सी कुंडलियों में योग कारक होते हैं। मेरी खुद की इस समय शनिदेव की महादशा चल रही है और जितना राइज मुझे शनिदेव ने अपनी महादशा में करवाया है, मैं खुद एक उदाहरण हूँ कि शनिदेव की महादशा से डरने की गुंजाइश नहीं। हाँ, शनिदेव अपने स्वभाव के अनुसार आपको जो है आपको डिसिप्लिन में रहने की सजेशन देंगे हमेशा, या कर, आपके कर्म जो है वो हमेशा हेल्पफुल नेचर के होने चाहिए। तो शनिदेव बिल्कुल आपको किसी तरह की ज़्यादा परेशानी में नहीं डालेंगे।
चलिए बिल्कुल, क्या कुछ आपको करना चाहिए, शनिदेव से तो डरने की आवश्यकता ही नहीं है, जैसा कि हमारे एस्ट्रोलॉजर ने आपको बताया है अभी। तो दर्शकों, मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि जीवन में अगर अपनी कुंडली का आप आंकलन कराएंगे तो ऐसे में आप अपनी समस्याओं का समाधान अच्छे से जान जाएंगे, क्योंकि आपको ये पता लग जाएगा कि जीवन में जो समस्या आ रही है वो किस कारण से आ रही है, और जब हम कारण जान लेंगे तो निवारण आसानी से हो जाएगा। पर अक्सर देखिए सचिन जी, हमने ये देखा है कि आज का जो यूथ है ना वो कुंडली वगैरह पर विश्वास नहीं रखता। हमारा कहना अक्सर यही होता है कि अरे हम मेहनत कर तो रहे हैं तो जीवन में परिणाम अपने आप ही मिल जाएगा, कुंडलियों में हम बिलीव नहीं करते। तो इस एस्ट्रोलॉजी क्योंकि बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, तो हमारे यूथ को अगर हम एस्ट्रोलॉजी से कनेक्ट करना चाहें या जोड़ना चाहें तो किस तरह से हम जोड़ सकते हैं?
ये देखिए, आपने एक इतना इंटरेस्टिंग सवाल पूछा है। हमारे ऋषि मुनियों की विजन देखिए आप, उन्होंने हजारों वर्ष पहले इस सब्जेक्ट के ऊपर सोच लिया था कि जो कलयुग के अंदर जो जो लोग होंगे वो डीप एनालिसिस और डीप स्टडी में इतना शायद विश्वास नहीं रखेंगे। तो उन्होंने उसी समय एक पद्धति जो थी जिसको हम अष्टक वर्गा पद्धति बोलते हैं, वो उन्होंने ईजाद कर दी थी। और इस पद्धति में जैसे कंप्यूटर में हमारा बाइनरी सिस्टम होता है ज़ीरो और वन के बेसिस पे, लगभग लगभग इसी तरह से इसमें कंप्यूटेशंस की जाती हैं अष्टक वर्गा में, जहाँ पे सात ग्रह राहु और केतु को छोड़ के और एक लगन, ये बेनिफिक पॉइंट्स देते हैं दूसरे ग्रहों को और लगन को। और इन्हीं बेनिफिक पॉइंट्स के बेसिस पे जो एक वर्ग कुंडली या एक कुंडली तैयार की जाती है, जिसे बोला जाता है समुदाय अष्टक वर्ग, और अलग-अलग ग्रहों की पोजीशनिंग और बेनिफिक पॉइंट्स देखने के लिए भिन्नाष्टक वर्ग की जो रचना की जाती है। इन कुंडलियों से या इन जो अष्टक वर्ग कुंडलियों से बहुत ही अच्छे से ये पता चल सकता है कि किसी आदमी की इनकम ज़्यादा होगी या एक्सपेंस ज़्यादा होगा, किसी आदमी की डोमिनेशन घर पे उसकी रहेगी या उसकी पत्नी की रहेगी, उस इंसान का लक उसका साथ देगा या नहीं देगा। तो ये अष्टक वर्गा का सिद्धांत जो आपने सवाल पूछा बिल्कुल उस पर फिट बैठता है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा डीप एनालिसिस किए हुए भी कोई भी आसानी से अपना भविष्य जान सकता है।
जी बिल्कुल, तो यानी कि अष्टक वर्गा एक कुंडली है जिसके माध्यम से हम डीप एनालिसिस किए बिना ही अपने जीवन के बारे में बहुत सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। देखिए दर्शकों, इस कार्यक्रम के माध्यम से बहुत ही रोचक जानकारी आज आपको प्राप्त हो रही है, शायद ही ये जानकारी आपको पहले कभी प्राप्त हुई हो, तो इस कार्यक्रम को बहुत ही ध्यानपूर्वक आप देखिएगा। साथ ही साथ यदि आपके मन में भी कोई प्रश्न आ रहा है या आपके जीवन में कोई समस्या चल रही है जिसका समाधान आपको अभी तक नहीं मिला है, तो ऐसे में आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए डिटेल्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर मेंशन की जा रही है। चलिए इसी के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं। अक्सर हम सुनते हैं कि ये निवारण कर लीजिए तो ऐसे में आपकी जो है समस्या का समाधान हो जाएगा, या अक्सर मैंने ये भी देखा है कि नग जेमस्टोन भी दिए जाते हैं कि आपकी समस्या के आधार पर ये जेमस्टोन जो है आपकी समस्या का समाधान करेगा। तो क्या वाकई जेमस्टोन जो होते हैं, नग न, जो होते हैं, वो अपनी समस्याओं का, हमारी समस्याओं का समाधान करते हैं?
देखिए, आज अगर मैं बात करूं जो मार्केट के अंदर जेमस्टोन्स को जिस तरह से रेकमेंड किया जा रहा है और जिस तरह से उसे करना चाहिए, उसमें बहुत अंतर दिखाई देता है। सबसे पहले तो हमें ये ज़रूर जानना चाहिए कि जेमस्टोन्स किसे पहनना चाहिए, किसे नहीं पहनना चाहिए। मैं बहुत बार देखता हूँ कि हर एक को जो है बोल दिया जाता है कि शनि देव का आप नीलम पहन लीजिए या सूर्य देव का मानिक पहन लीजिए।
और वो ग्रह जो है जिसका जो जेमस्टोन रेकमेंड किया जा रहा है वो पहले ही बहुत पावरफुल पोजीशन में है कुंडली में, तो वो जेमस्टोन्स पहनने की कोई ज़रूरत नहीं है।
जी।
जेमस्टोन्स का जो कंसेप्ट है ये नक्षत्र की एनर्जी के ऊपर काम करता है, लेकिन बहुत से एस्ट्रोलॉजर, मुझे ये कहने में खेद है, लेकिन वो इस एस्पेक्ट को पूरी तरह से इग्नोर कर देते हैं। जब तक हम नक्षत्र की एनर्जी को नहीं देख लेते और फिर अगर हम रेकमेंड नहीं करते जेमस्टोन्स, तो जेमस्टोन्स से हमें जो अपेक्षित परिणाम है वो नहीं मिलेंगे। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट जो इसमें हमें एस्पेक्ट देखने की ज़रूरत है वो है फ्री विल. अगर आप किसी बच्चे को कोई जेमस्टोन रेकमेंड करेंगे और बच्चे को पता ही नहीं है कि उससे मुझे क्या बेनिफिट होगा, तो बहुत कम चांसेस हैं कि उससे वो रिजल्ट्स मिलेंगे।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो जातक जो है या जातिका, अगर उसे फ्री विल है, मतलब वो अपने डिसीजन लेने में खुद सक्षम है, तभी जेमस्टोन जो है वो अपनी पूरी जो उसको रिजल्ट देने की कैपेबिलिटी को कर पाएगा।
बिल्कुल।
तो ये बहुत ही ज़रूरी है। कभी भी किसी के कहने पे हमें, जब तक कि वो योग्य एस्ट्रोलॉजर ना हो जिसे जेमस्टोन्स के प्रभाव पता हो और किस तरह से वो पहनाना चाहिए, किस मुहूर्त में वो पहनाना चाहिए, जब तक इन सभी एस्पेक्ट्स को उनका नहीं वो देख लेते, तब तक कोई भी जेमस्टोन्स मैं रेकमेंड नहीं करूँगा पहनने को किसी को।
चलिए, ये तो आपने बहुत ही अच्छी जानकारी से हमें अभी अवगत कराया। लेकिन एक सवाल मेरा ये भी है कि कई बारी हमारी फाइनेंशियल कंडीशन इतनी नहीं होती कि हम कोई जेमस्टोन ले पाए, तो ऐसे में क्या कुछ घरेलू उपाय या फिर साधारण उपाय भी किए जा सकते हैं अपनी समस्याओं को दूर करने के लिए?
जी। देखिए बिल्कुल, और बल्कि जेमस्टोन्स के भी उपरत्न होते हैं जो कि बहुत ही कम कॉस्टली होते हैं। तो मैं ये सजेस्ट करूँगा कि अगर सपोज़ अगर आपने किसी भी जेमस्टोन को पहनने की रिकमेंडेशन ली है किन्हीं से, और उनका अगर सपोज़ बजट आपके जो बजट से बाहर जा रहा है, तो आप ट्राई कीजिए कि उपरत्न पहनिए, वो आपको आपकी रेंज के अंदर मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाएंगे।
जी।
अगर वो भी नहीं सपोज़ अफोर्ड हम कर सकते किसी कारणवश, तो हमें जो दूसरी रेमेडीज़ हैं हमें उस तरीके से चलना चाहिए। और देखिए, अगर कुछ भी नहीं हम रेमेडी कर सकते तो सिंपल ग्रहों के जो बीज मंत्र हैं अगर हम उनका भी उच्चारण कर लेंगे तो ग्रह जो हैं वो काफ़ी हद तक शांत हो जाएंगे।
बिल्कुल, ग्रह जो है हमारे जीवन में शांत हो सकते हैं यदि हम उचित उपाय करें, और वो उचित उपाय जो है आपको एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर ही बता सकते हैं कि वो कौन से उपाय होंगे, वो सही उपाय कौन से होंगे जो आपके जीवन की समस्याओं को दूर करेंगे। तो यदि आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन में भी आपकी समस्याओं का समाधान आपको प्राप्त हो, तो अपने जीवन में एक अच्छा मार्गदर्शन आप ज़रूर प्राप्त करें जिससे आपके जीवन में खुशियों की बहार आ जाए। चलिए इसी के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं, अपनी नेक्स्ट क्वेरी की ओर बढ़ते हैं। हमारे पास क्वेरी आई है जलंधर से रेणुका जी की।
हम्म।
इनका प्रश्न ये है कि इनके घर में जो है बहुत ही कलेश रहता है और इनकी सास बहू की आपस में अनबन बहुत रहती है, और इनकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो है 24 जून 1997 और इनका टाइमिंग है दोपहर के 12 बजे का और जन्म स्थान जो है वो दिल्ली है।
जी, तो जैसा कि मैं इनकी कुंडली में देख पा रहा हूँ जी, बिल्कुल इनकी जो सास ससुर के साथ जो इनकी अनबन है, खास करके इनकी सासू जी के साथ, वो इस बिल्कुल इसके अंदर दिखाई दे रही है नवांश कुंडली में इनकी। इनको क्या करना चाहिए, इनको गणेश जी की जो है पूजा करनी चाहिए और इनकी कुंडली के हिसाब से मैं कहूँगा कि इनको गणेश जी को अपना इष्ट बना लेना चाहिए और उससे इनको बहुत अच्छा महसूस होगा। और ये भले ही you know ये चीज़ इनकी पूरी तरह सॉल्व ना हो, लेकिन इनको काफ़ी आनंद की अनुभूति रहेगी।
चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपनी अगली क्वेरी की ओर। हमारे पास नेक्स्ट क्वेरी आई है मिट्ठू जी की, ये मेरठ के निवासी है। इनका डेट ऑफ बर्थ है 18 नवंबर 1980 और इनका जन्म स्थान है जालंधर ही है और इनका जन्म समय है दो बजकर दस मिनट रात्रि के।
हम्म। जी।
तो इनका प्रश्न ये है कि अभी ये बिज़नेस कर रहे हैं लेकिन इनका बिज़नेस जो है वो ठीक से चल नहीं पा रहा है।
जी।
तो इनका प्रश्न ये है कि क्या इन्हें कुछ अन्य बिज़नेस करना चाहिए या फिर इन्हें जॉब करनी चाहिए?
जी देखिए, जैसा कि मैं इस जातक की कुंडली देख पा रहा हूँ, इनका छठा घर जो है, जो कि हमारी कंपटीशन या जॉब को दिखाता है, वो बहुत स्ट्रांग है। लेकिन इनका सातवां घर जो है कुंडली का, वो इतना स्ट्रांग नहीं है, जो कि बिजनेस या प्रोफेशन को दिखाता है। मेरे हिसाब से इनको जॉब की ट्राई करना चाहिए और क्योंकि इनका सूर्य भी काफ़ी स्ट्रांग पोजीशन में है, तो इनको कोई गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करनी चाहिए। और अगर अगर मैं देखूं इनकी जो आने वाली जो महादशा भी जो है वो भी सूर्य ग्रह की है, तो मेरे हिसाब से अच्छे चांसेस बन सकते हैं सूर्यदेव की जो महादशा के अंदर इनकी कोई अच्छी सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब लग जाए।
तो बिल्कुल यहाँ पर आपको मिट्ठू जी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जो बातें आपको यहाँ पर बताई गई उन बातों का आप अवश्य ही पालन कीजिएगा और फिर देखिएगा कि किस तरह से आपके जीवन की जो समस्याएं हैं, परेशानियां हैं, वो दूर हो जाती है और आपके जीवन में खुशियों का आगमन होता है। इसी तरह से दर्शकों, यदि आपके जीवन में भी कोई समस्या चल रही है तो आप अवश्य ही हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ सकते हैं। चलिए इसी के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं, अपनी नेक्स्ट क्वेरी की ओर बढ़ते हैं। हमारे पास रोहित जी की क्वेरी आई है नोएडा से और इनका प्रश्न ये है कि इनकी शादी नहीं हो रही है काफ़ी लंबे अरसे से और इनकी डेट ऑफ बर्थ है 12 मई 1981 और इनका जन्म समय जो है वो है रात्रि एक बजकर पाँच मिनट का और जन्म स्थान जो है इनका नोएडा ही है।
हम्म। ओके। जी, नोएडा ही, ओके।
जी।
तो देखिए, इनकी जहाँ तक इनकी मैरिज का सवाल है, मैं ये देख पा रहा हूँ कि जो इनका नवमांश का जो लगन है वो बहुत ही पीड़ित है। उसके दोनों तरफ जो है मैलेफिक प्लैनेट्स हैं, जिसे हम ज्योतिष में पाप कर्तरी बोलते हैं। तो लगन जो है वो पाप कर्तरी में होने की वजह से इनकी शादी की इच्छा ही इस समय बहुत कम है। और मेरे हिसाब से अभी अगले दो से तीन साल इनको लग जाएंगे शादी के अंदर, शादी के बंधन में बंधते हुए। मेरी ये सलाह रहेगी कि इन्हें गुरुवार का जो है व्रत रखना चाहिए और गुरु ग्रह की जो है इनको पूजा करनी चाहिए, अर्चना करनी चाहिए, मंत्र करना चाहिए और गुरुवार के दिन इन्हें पीले चावल जो है डिस्ट्रीब्यूट करने चाहिए।
तो रोहित जी, बिल्कुल आपकी यहाँ पर आपके सवाल का आपको जवाब मिल गया है। साथ ही साथ जो यहाँ पर आपको निवारण बताया गया है उन उपायों को आप ज़रूर कीजिएगा और फिर देखिएगा कि कितने शीघ्र आपका विवाह संपन्न होता है। चलिए इसी के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर सर मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आपका ये एस्ट्रोलॉजर का सफ़र कैसा रहा और आपने कैसे सोचा कि आपको एस्ट्रोलॉजर बनना चाहिए और आपने कहाँ से जो है शिक्षा प्राप्त की?
ये देखिए, आ, मेरे परिवार में दूर दूर तक किसी का भी एस्ट्रोलॉजी से कोई नाता नहीं है। तकरीबन दो साल पहले कुछ जीवन की उलझनों को सुलझाते हुए मुझे कुछ एक एस्ट्रोलॉजर से मिलने का मौका मिला। तो मैं ये देखकर काफ़ी सरप्राइज़ हुआ कि एक बर्थ डिटेल्स के बेसिस पे किस तरह से एक एस्ट्रोलॉजर इनसाइड आउट आपकी लाइफ के बारे में जान जाता है। तो इसी से ये क्यूरियोसिटी जो थी वो शुरुआत हुई और फिर मैंने कुछ बुक्स वगैरह स्टडी करना शुरू किया, लेकिन वो कहते हैं कि गुरु बिन ज्ञान नहीं, तो मैं बुक्स पढ़ता रहता था लेकिन वो डॉट्स जो थे अलग-अलग वो कनेक्ट नहीं हो पाते थे। तो फिर मैंने सर्च करना शुरू किया कि मेरे आसपास कहाँ कौन सा इंस्टीट्यूट है जो कि इसके ऊपर स्टडी करवाते हैं। तो मुझे All India Institute of Occult Sciences के बारे में पता चला।
हम्म।
तो मैंने उनको, उनसे कांटेक्ट किया तो उन्होंने अपने कोर्सेज़ के बारे में बताया, करिकुलम के बारे में बताया, तो मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगा। तो मैंने लास्ट ईयर जब मैंने ज्वाइन किया उन्हें, तो मुझे तब से अब तक बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। उनके लर्न फैकल्टी मेंबर्स हैं और काफ़ी डिटेल्ड एनालिसिस हैं और वो अपने जो उन्होंने पास्ट में जो चार्ट्स एनालाइज किए हैं उसके बेसिस पे अपनी वो जो प्रैक्टिकल नॉलेज है वो शेयर भी करते हैं। तो मुझे बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा।
चलिए बहुत अच्छी बात है और यहाँ पर कार्यक्रम को अब विराम देने का भी समय आ गया है। तो दर्शकों, आज जितनी भी जानकारी आपको यहाँ पर प्राप्त हुई है उनको आप अपनाइएगा ज़रूर, क्योंकि जब आप इन जो बातें बताई गई हैं उनको अपनाएंगे तो आपके जीवन में जो जितने भी दुख चल रहे हैं उनका निवारण आपको अवश्य ही प्राप्त होगा। यहाँ पर सचिन जी, आपने अपना कीमती समय दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद santvani channel का, आपका उपिंदर जी, और thank you very much for having me here.
Thank you so much. नमस्कार दर्शक।
वाणी चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिले।